हाय एवरीवन, आज आप देख रहे हैं मेरे पास है वध। ये दीमक को मारने की दवा है और दीमक ख़त्म करने का एक बहुत अच्छा सॉल्यूशन है, इसीलिए मैं आज इसका रिव्यू कर रही हूँ। बहुत से लोगों को क्या, I think it's not a very popular product but it is very effective. dimak की बात करें तो कुछ दो तीन ही प्रोडक्ट पॉपुलर हैं, लेकिन हमने इसे काफ़ी यूज़ किया हुआ है और यूज़ करने के बाद मैं आपको अपना एक्सपीरियंस बता रही हूँ। इसका मेन इंग्रेडिएंट है क्लोरपायरीफॉस, जो कि ट्वेंटी परसेंट है इसमें, और इसमें और भी चीज़ें हैं, इफ़ेक्टिव इंग्रेडिएंट हैं। क्योंकि इसको खाना नहीं है और स्किन पे नहीं लगाना है तो I don't want to go into these details कि इसमें इंग्रेडिएंट और क्या-क्या है। इधर आप देख रहे हैं मेंशन किया गया है it is poisonous, so yes it is poisonous. इसका आपको ख्याल रखना है कि ये किसी के मुंह में ना जाए, खाने पे ना जाए, किसी बर्तन पे ना जाए, कोई भी खाने की चीज़, इनहेल करने की चीज़ आपके कपड़ों पे ना लगे, क्योंकि ये हाईली पॉइजनस है तो ये आपको नुकसान पहुंचा सकता है। और इसकी भी जो बचने का तरीका है, यानी कि इन केस अगर किसी ने ये किसी के मुंह में चला गया है, एंगल्फ कर लिया है, गुटक लिया है इसे, तो इसको इसे इसके ट्रीटमेंट का तरीका यहाँ लिखा हुआ है जो आप फॉलो कर सकते हैं। Here it is mention. इसको यूज़ करने का तरीका ये है कि आप इसको जो सोल्यूशन है उसको आप सिरिंज में ले लें। अगर आपको इसे खुद यूज़ करना है, हम वैसे कई बार अपने घर में pest control के लिए लोगों को बुलाते हैं और हमने खुद अपने घर में बुलाया हुआ है क्योंकि हमारे यहाँ दीमक का प्रॉब्लम था तो हमने pest control के लिए बुलाया था। लेकिन कई बार ऐसा होता है दूसरी जगह से दीमक आ जाती है, तो जब भी आप दीमक देखें या आपको लग रहा है कि कहीं दीमक है, वो ऑब्वियसली दिखने लगेगा, तो आपको क्या करना है, इस सिरिंज में इस दवा को ले लेना है और इसको कंसंट्रेशन में ही रहना है, इसको किसी के साथ मिक्स नहीं करना है। इस सिरिंज में इस दवा को ले लेना है और जो भी जगह है, कोई भी किनारा है या वुड है, ये जो सिरिंज है ये बहुत अच्छा तरीका है इस दवा को यूज़ करने का, क्योंकि इसकी नीडल बहुत पतली होती है। आप ये दे-, देख ही रहे हैं कहीं पे भी जा सकती है, किधर पे भी जा सकती है, आपको छेद करने की बहुत ज़्यादा ज़रूरत नहीं है। दीमक आपको दिखती है और दीमक बहुत ईजीली दिखती है, जो उसके छोटे-छोटे कीड़े होते हैं वो आपको दिखने लगेंगे और वहाँ पर आप इसकी दवा को इस सिरिंज में भर करके इस नीडल से कहीं पे भी इसको इंसर्ट कर सकते हैं और इससे पूरी दवा वहाँ पे डाल सकते हैं। इसकी स्मेल थोड़ी स्ट्रॉन्ग है तो आप एक काम कर सकते हैं, अगर आप आपकी किसी वॉल में है, कहीं छेद दिख रहा है आपको, आपने नीडल से उसमें दवा इंसर्ट कर दी है, वहाँ पर या तो आप टेप लगा दें या फिर कोई वाइट सीमेंट आता है उसको लगा दें या किसी टेप से उसको बंद कर दें ताकि जो स्मेल है वो पूरे घर में ना फैले। बहुत ही इफ़ेक्टिव दवा है, जहां आप इसे एक बार डाल देंगे उसके बाद दोबारा वहां पर दीमक आपको नहीं दिखेगी। ये मेरा एक्सपीरियंस है। मेरे बाथरूम में भी, मेरे बाथरूम में ही टाइल्स के बीच में से दीमक आ रही थी और मैंने इसी सिरिंज का यूज़ करके उस दीमक को ख़त्म किया है। एक बार मैंने डाला था, अभी तीन चार महीने हो गए हैं, देयर इज़ नो ग्रोथ। और कई जगह मैंने जो दीवारों में दीमक आ जाती है वहाँ पर भी आप इसे जो छोटे छोटे छेद हो जाते हैं दीमक से बनते हैं, वहाँ आप अगर इसे इस सिरिंज का यूज़ करके अगर दवा इंसर्ट करेंगे नीडल से तो बहुत ईजीली आप उस दीमक को कंट्रोल कर सकते हैं। But you should be quite vigilant. जिन लोगों के घरों में दीमक है वो इस बात का ध्यान रखें कि दीमक की ग्रोथ को चेक करते रहें और इस दवा का यूज़ करते रहें। अगर आपको इसे लेना है तो ये आपको किसी भी हार्डवेयर स्टोर में मिल जाएगी। ये प्रोडक्ट एमवेक एग्री साइंसेस का है और ये ओल्ड दिल्ली में बेस्ड है, तो जो लोग वहाँ से जाके ले सकते हैं वो वहाँ जाके ले लें, अदरवाइज़ ये जो प्रोडक्ट है वो कई हार्डवेयर स्टोर्स में अवेलेबल है। You can check and you can call them on just dial. अगर आप इसे सर्च करेंगे जस्ट डायल में एमवेक एग्री साइंसेज वर्ड डाल करके तो आपको इनके नंबर्स मिल जाएंगे। आप इनको फ़ोन करके भी ये दवा के बारे में पूछ सकते हैं कि from where you can get this product. हमें ये एक हार्डवेयर स्टोर से मिल गया था हमारे घर के पास, हमें कहीं बहुत दूर नहीं जाना पड़ा। And it is quite helpful, quite effective. इसकी शेल्फ लाइफ दो साल की है और ये टू फिफ्टी एम एल का प्रोडक्ट है जिसका प्राइस है वन ट्वेंटी फोर रुपीज़। इसकी अब शेल्फ लाइफ ओवर हो गई है, still I am using it and still it is quite effective. क्योंकि ये बॉडी के अंदर नहीं जाना है, क्योंकि हमें इसे अपने कहीं बॉडी पे यूज़ नहीं करना है, तो आप इसका यूज़ कर सकते हैं, देर तक भी कर सकते हैं जब तक आपको लगे ये इफ़ेक्टिव है। अभी तक भी ये ख़त्म नहीं हुआ है, बहुत छोटी सी इसकी डोज से बहुत ईजीली Termites ख़त्म हो जाते हैं। आपके घर को साफ़ रखने में और आपके घर को दीमक से फ्री रखने में ये काफ़ी इफ़ेक्टिव प्रोडक्ट है जो आप यूज़ कर सकते हैं। There are other products also which are costlier than this. आज के लिए इतना ही, मिलेंगे एक नए वीडियो में नई टॉपिक के साथ। तब तक अपना ख्याल रखिए, बाय।